सो गाइस, यूट्यूब की तरफ से एक और अपडेट आ चुका है और ये अपडेट जो है बिल्कुल बकवास अपडेट लगा है मुझे। इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी इसको अपडेट करने की। तो गाइस, यूट्यूब पर काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इम्प्रूवमेंट चाहती हैं, जिनके लिए यूट्यूब को अपडेट करना चाहिए, बट यूट्यूब उनके लिए अपडेट नहीं करता है और ये जो बेवजह के अपडेट हैं वो लेकर आता रहता है। तो गाइस, इस बार इन्होंने अपडेट किया है, आई I mean mean, जो सही चीज़ थी, जो एक परफेक्ट चीज़ थी, उसको यहाँ पर चेंज किया है। मुझे तो गाइज ये अपडेट जो है कोई खास नहीं लगा है और गाइज इस अपडेट की ज़रूरत भी नहीं थी। सो गाइज, आज की इस वीडियो हम बात करेंगे इसी न्यू अपडेट के बारे में जो कि आया है मोबाइल ऐप के लिए। और गाइज, आप मुझे comment करके ये ज़रूर बताना है कि आपको ये अपडेट अच्छा लगा है या बुरा लगा है। मुझे तो जो है बहुत ज़्यादा बुरा लगा है। So hey guys, this is Asif and you are watching Ashu Ki tech. Don't forget to like and subscribe this channel because यहाँ पर आपको फ्रेश कॉन्टेंट मिलता है। तो गाइस, इस अपडेट से पहले था हम YouTube की जो एप्लीकेशन है वहाँ पर कोई भी वीडियो को देखते थे और वहाँ से हम क्वालिटी को चेंज करते थे, उसको नॉर्मली हम क्वालिटी को चेंज कर लेते थे अपने नेटवर्क के हिसाब से। और वहाँ पर एक ऑटो का भी ऑप्शन आता था, अगर हमारे जो नेटवर्क की स्पीड है वो स्लो होती थी तो ऑटोमेटिक क्वालिटी कम हो जाती थी और नेटवर्क की स्पीड जब सही होती थी तो उसकी क्वालिटी बढ़ जाती थी। हमारे पास डाटा ज़्यादा होता था तो हम उसकी क्वालिटी को चेंज कर लेते थे, हमारे पास डाटा कम होता था तो हम यूट्यूब की वीडियो की क्वालिटी को कम कर लेते थे। बट गाइस, अब जो ये अपडेट आया है उसमें कुछ चेंजिंग किए गए हैं, आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। सो गाइस, मैं यूट्यूब के ऐप में आ चुका हूँ और अब आपको दिखाऊंगा कि वो अपडेट कौन सा है। तो गाइस, यहाँ पर मैं एक्सप्लोर में जाकर कोई भी ट्रेंडिंग पेज पर से एक वीडियो को प्ले कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो सॉन्ग है मैं फर्स्ट में उसको प्ले करता हूँ। जैसे गाइस मैं यहाँ पर प्ले करूँगा तो कुछ एड्स आ रहा है, इसको मैं स्किप करता हूँ। एंड गाइज, ये वीडियो हमारे यहाँ से प्ले हो गई है। अब गाइज, यहाँ पर मैं थ्री डॉट में यहाँ से जाऊँगा और यहाँ से जो इसकी क्वालिटी का ऑप्शन है इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन शो हो जाएंगे। जैसे आप नॉर्मली पहले क्वालिटी को चेंज करते थे वो ऑप्शन नहीं आ रहे हैं, कुछ न्यू ऑप्शन यहाँ पर शो हो गए हैं। तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है इन्होंने दिया है ऑटो रिकमेंडेड। अगर आप इस पर कर देंगे तो आपकी जो वीडियो है, जो नेटवर्क के हिसाब से वीडियो की क्वालिटी जो है चेंज हो जाएगी। आप यहाँ पर वीडियो को अपने हिसाब से, अपने अकॉर्डिंग जो उसका रेजुलेशन है वो नहीं कर सकते। नेटवर्क के हिसाब से आपकी वीडियो के रेजुलेशन जो है चेंज होता रहेगा, आपकी वीडियो की क्वालिटी जो है चेंज होती रहेगी। एंड गाइस, जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो दिया है हायर पिक्चर क्वालिटी। यहाँ पर आपका जो डाटा है बहुत ज़्यादा खर्च होगा और आपकी जो क्वालिटी है वो जो यूट्यूब की हाई क्वालिटी है उसमें वीडियो आपकी प्ले होगी। एंड जो थर्ड ऑप्शन है data saver lower picture quality, तो इसमें गाइस बिल्कुल सबसे जो लो साइज है 144 का, वो साइज में आपकी वीडियो प्ले होगी और यहाँ से आपका डाटा भी जो है बहुत ज़्यादा कम होगा। अब गाइस, बात ये आती है कि कुछ लोग 360 में और इससे ज़्यादा कुछ 480 में जो है वीडियोस को देखना पसंद करते हैं, कुछ 720 में देखना पसंद करते हैं। तो गाइस, वो लोग किस तरीके से देख पाएंगे? तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है एडवांस्ड का, यहाँ पर लिखा है सिलेक्ट ए स्पेसिफिक रेजोल्यूशन। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो जो ऑप्शन पहले आते थे वो ऑप्शन यहाँ पर शो हो जाएंगे। अब गाइस, यहाँ से आप अपनी वीडियो के हिसाब से क्वालिटी को चूज़ कर सकते हैं। बट गाइज ये जो अपडेट किया गया है इसकी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि यहाँ से हमें क्वालिटी को इतना चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब हमारा डाटा कम होता है तो हम क्वालिटी को चेंज कर लेते हैं, ना तो उसको ऑटो पर रखते हैं और हमारी उसके हिसाब से नेटवर्क के हिसाब से क्वालिटी चलती रहती है। तो गाइज यहाँ पर या तो सबसे हाई क्वालिटी पर देखोगे आप, या फिर सबसे लो पर देखोगे, या फिर आप इसमें से कोई भी क्वालिटी को चूज़ कर देंगे तो उस क्वालिटी पर आप वीडियो को देख सकते हो। लेकिन गाइज यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे, कोई सी भी एक क्वालिटी को चूज़ करेंगे, जैसे 360 को मैं कर लेता हूँ, तो गाइज यहाँ पर जैसे मैंने इसको कर दिया तो ये वीडियो हमारी 360 में प्ले होगी। बट गाइज जब आप नेक्स्ट वीडियो देखेंगे, इसके बाद में कोई दूसरी वीडियो देखेंगे, तो वहाँ पे भी आपको रेजोल्यूशन को चेंज करना पड़ेगा। पहले गाइज ऐसा नहीं होता था, आप एक बार जो रेजोल्यूशन है वो सेट कर देते थे तो सारी वीडियोस पर अप्लाई हो जाता था। तो गाइज इस अपडेट का जो डिसएडवांटेज लगा है मुझे वो यही लगा है। और गाइज आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी ज़रूरत हमें कभी भी महसूस नहीं हुई है। तो गाइज ये अपडेट जो है मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। और गाइज आपको ये अपडेट कैसा लगा है comment करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। और गाइज इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम कर सकते हैं। तो फिलहाल गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।